अस्सलाम वालेकुम Anokhi Stories 786 के नए एपिसोड में मैं आप सब दोस्तों को welcome करता हूँ। दोस्तों, आज मैं आपको खूनी रिश्ते की आखिरी किस्त सुनाने जा रहा हूँ। अगले दिन सुबह होते ही हम तीनों भाई अपने अपने कामों पर रवाना हो गए। बच्चे स्कूल और कॉलेज के लिए रवाना हो गए। अम्मी और ताई ने घर की सफाई की और बाज़ार के लिए चली गई सौदा सर्फ लेने के लिए। ठीक नौ बज के पैंतीस मिनट पर बड़े ताया घर पर आए और दरवाज़े पर ताला देखकर ज़ोर ज़ोर से बजाने लगे। हमारे पड़ोसी बाहर निकल आए और बड़े ताया से पूछा कि भाई साहब क्या हुआ? तो बड़े ताया ने पूछा कि ये लोग कहाँ गए हैं? पड़ोसी ने कहा, भाई साहब आपको पता नहीं है कि सुबह सब कहाँ जाते हैं। बड़े भाई साहब ने जवाब दिया कि बकवास नहीं करो, ये बोलकर चले गए। कुछ ही टाइम के बाद अम्मी और ताई बाज़ार से वापस आके जल्दी से उन्होंने दोपहर का खाना बनाया। हम सब ने मिलकर खाना खाया और फिर हम सब बच्चे अपने अपने कमरों में आराम करने के लिए चले गए। अम्मी और ताई ने शाम के खाने की तैयारी कर ली। शाम को हम तीनों भाई घर वापस आए और रात का खाना खाकर सब सोने के लिए अपने अपने कमरों में चले गए। रात के दो बजकर पच्चीस मिनट पर अब्बू उठे पानी और पेशाब वगैरह से फारिग होने के लिए। तो क्या देखते हैं कि सहन में बहुत सारा धुआं भरा हुआ है। अब्बू परेशान होकर सबको उठाने आ गए और सबको जगाकर बाहर ले आए। ताया अब्बू अब्बू और चाचा ने बाहर जाकर देखा तो बड़े ताया हमारे घर को तेल डालकर आग लगा रहे थे और बिल्कुल पागलों की तरह चीख रहे थे कि मुझको जलील किया, मुझको परेशान किया, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। सारा महल्ला बाहर जमा हो गया। सब ने मिलकर बड़े ताया को पकड़कर खूब पीटा। फिर ताया ने जाकर बड़े ताया को बचाया और इनको लेकर पड़ोसियों के घर आए। इतने में फायर ब्रिगेड और पुलिस भी मौका वारदात पर पहुंच गई थी। ताया ने इनसे बात की, भाई साहब आपने ये क्या किया? बड़े भाई साहब ने कहा, मुझे जलील किया, मुझे परेशान किया, मैं तुम में से किसी को नहीं छोड़ूंगा, सबको मार दूंगा। ये बात सुनकर हमारे ताया सर पकड़कर ज़मीन पर बैठ गए और अब्बू ने पुलिस को कहा कि आप इसको यहाँ से ले जाएं। गवाही के तौर पर अब्बू, चाचा और मोहल्ले के चंद लोग थाने चले गए। प्यारे दोस्तों, ये थी खूनी रिश्ते की आखिरी किस्त। प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल Anokhi Stories 786 को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आइंदा आपको अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने को मिलती रहें। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।